नमस्कार, मेरा नाम है सुमित सिंह मेहता, हाजिर हूँ सामने quantum mechanics से रिलेटेड एक और नया लेक्चर लेके। आज का हमारा है लेक्चर नंबर फाइव, यानी सीरीज का कौन सा लेक्चर चल रहा है, ये लेक्चर नंबर फाइव चल रहा है, ठीक है। और सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं कि इस आज के इस लेक्चर में हम किस टॉपिक को कवर करने वाले हैं। आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है आप सबका चहेता और आप सबका पहचाना हुआ एक टॉपिक जिसका नाम क्या है, photoelectric effect. किसका बारे में डिस्कस करेंगे आज हम, photoelectric effect के बारे में डिस्कस करेंगे। Photoelectric effect, electric effect ना आप सब लोग जानते हो कि photoelectric effect होता क्या है। उससे पहले ये समझते हैं कि आज हम photoelectric effect पढ़ क्यों रहे हैं। हम तो quantum mechanics पढ़ रहे हैं, तो quantum mechanics में हमें photoelectric effect पढ़ने की जरूरत क्यों पड़ी? हम इसलिए ज़रूरत पड़ी क्योंकि आने वाले कुछ लेक्चर में हम इस photoelectric effect की हेल्प से एग्जिस्टेंस ऑफ Photon को क्या करेंगे, एक्सप्लेन करेंगे। कि जो photoelectric effect होता है वो किसको एक्सप्लेन करता है, एग्जिस्टेंस ऑफ इलेक्ट्रॉन को क्या करता है, एक्सप्लेन करता है। Existence of photons, not electron, sorry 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 sorry, किसके लिए, किसको एक्सप्लेन करता है, एग्जिस्टेंस ऑफ Photon को क्या करता है, एक्सप्लेन करता है। कौन, photoelectric effect. Photon क्या होता है, Photon की बात किसने की थी सबसे पहले, प्लांक ने जो Photon बोला था वही Photon, ठीक है, प्लांक, ओके, जिसकी एनर्जी कितनी होती है, एच न्यू के बराबर होती है। यानी बंडल ऑफ एनर्जी को हम क्या बोला था हमने पिछले लेक्चर में, Photon बोला था। और उस Photon के एग्जिस्टेंस को कौन एक्सप्लेन करता है, photoelectric effect क्या करता है, एक्सप्लेन करता है। वैसे तो बहुत सारे इफेक्ट हैं, बहुत सारे एक्सपेरिमेंट हैं जो Photon के एक्सपेरिमेंट एग्जिस्टेंस को क्या करते हैं, एक्सप्लेन करते हैं। उनमें से एक क्या है, photoelectric effect है, एक क्या है, कॉम्पटन इफेक्ट है, उसको भी हम यहाँ पर क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे, ठीक है। तभी आज हम यहाँ पर photoelectric effect को क्या कर रहे हैं, एक्सप्लेन कर रहे हैं। नाउ आप सब लोग जानते हो कि photoelectric effect होता क्या है, बता सकते हो आप photoelectric effect क्या होता है? जो ये इफेक्ट है इसको सबसे पहले एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम क्या था, हर्ट्ज। क्या नाम था उनका, हर्ट्ज। हर्ट्ज ने सबसे पहले इस टाइप के इफेक्ट को क्या किया, ऑब्जर्व किया, ऑब्जर्व किया, ठीक है। अभी इफेक्ट क्या था, ठीक है, बड़ा सिंपल है। photoelectric effect ये बोलता है कि जब हम किसी मेटल की सरफेस पर किसी रेडिएशन को इंसिडेंट कराते हैं तब मेटल की सरफेस पर जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो वहां से इजेक्ट हो जाते हैं, ठीक है। सिंपल सी बात हुई कि जब अगर कोई मेटल सरफेस है, माना माना जिंक की सरफेस है या फिर कॉपर की सरफेस है या फिर एल्यूमिनियम की सरफेस है, तो जब इस पर क्या होगा, कोई एक रेडिएशन इंसिडेंट होगा। रेडिएशन क्या क्या होता है, जैसे विजिबल लाइट क्या है, एक रेडिएशन है, जैसे यूवी रेज क्या है, रेडिएशन है, इंफ्रारेड रेड क्या है, रेडिएशन है, एक्सरे क्या है, रेडिएशन है, गामा रे क्या है, रेडिएशन है। तो जब कभी ये रेडिएशन, जब भी ये रेडिएशन किसी एक मेटल की सरफेस पर पड़ता है, माना जिंक मान लिया, माना जिंक की सरफेस पर पड़ा, तो जिंक की सरफेस पर जो इलेक्ट्रॉन होंगे वो क्या हो जाते हैं, वहां से इजेक्ट हो जाते हैं, ठीक है। और इसी फिनोमेना को हम क्या बोल देते हैं, photoelectric effect बोल देते हैं। तो अगर हम अंग्रेजी में बोलना चाहें कि what is photoelectric effect, तो आप क्या बोलोगे, photoelectric effect is defined as, या फिर We can explain photoelectric effect as, क्या बोलेंगे आप, ejecting of electron from the surface of metal when it come in the impact of light, और we can say when light impact on the surface of metal. ठीक है, सिंपल भाषा में है, जब किसी सरफे-, मेटल सरफेस पर कोई लाइट या फिर रेडिएशन इंसिडेंट होता है या फिर पड़ता है, तब उसकी मेटल की सरफेस से इलेक्ट्रॉन क्या हो जाते हैं, इजेक्ट हो जाते हैं, और इसी फिनोमिना को हम क्या बोलते हैं, photoelectric effect बोलते हैं। तो यहाँ पे लिख देंगे, हम लिख के चलेंगे, अच्छा समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो क्या बोलेंगे photoelectric effect को, ये होता है क्या, ejecting of electron, ejecting of electron, electron from metal surface, from metal surface when it come, when it come, come in contact या फिर in the influence of radiation, या बोल सकते हैं when radiation incident on it, when radiation, radiation यानी यूवी रे, गामा रे या एक्स रे, या बोल सकते हैं क्या, विजिबल लाइट यानी विबग्योर जो होता है वो भी। व्हेन रेडिएशन, क्या बोला, फर्स्ट से पढ़ो, ejecting of electron from metal surface when radiation incident on it, incident on it, किस पर, इस मेटल सरफेस पर जब कोई रेडिएशन इंसिडेंट होगा तब वहां से इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएंगे, इजेक्ट हो जाएंगे। This phenomena is known as, known as, यहाँ पे सीधे लिखो, क्या लिखेंगे, known as, known as photoelectric effect. क्या बोलते हैं हम उसको, photoelectric effect बोलते हैं, photoelectric effect. ठीक है, नाउ सबसे पहले photoelectric effect किसने ऑब्जर्व किया था, हर्ट्ज ने। किसने, हर्ट्ज ने क्या किया था, ऑब्जर्व किया था। उसके बाद कुछ साइंटिस्ट हुए, जैसे जिनका नाम क्या है, मिल्कन। एक साइंटिस्ट थे कौन, मिल्कन। एक साइंटिस्ट थे थॉम्सन। थॉम्सन के बारे में आप सब जानते हो, मिल्कन, थॉम्सन, लेनार्ड। एक साइंटिस्ट कौन थे, लेनार्ड, एक्स्ट्रा ईटीसी। यानी उसमें बहुत सारे साइंटिस्ट ने इस photoelectric effect को क्या करना चाहा, एक्सप्लेन करना चाहा। यानी डिफरेंट डिफरेंट क्या ली, मेटल की प्लेट ली और उस पर क्या कराया, रेडिएशन को इंसिडेंट कराया और स्टडी करी। यानी किसकी स्टडी करी, photoelectric effect की क्या करी, स्टडी करी। नाउ स्टडी करने के लिए क्या चाहिए हमको, एक एक्सपेरिमेंटल सेटअप चाहिए। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि वो एक्सपेरिमेंटल सेटअप कैसा था। ठीक है, तो हेडिंग डालो, experimental setup to explain photoelectric effect. ठीक है, हेडिंग क्या होगी हमारे पास, experimental setup to explain photoelectric effect. तो कैसा एक्सपेरिमेंटल सेटअप हमारे पास था, यानी जो लेनार्ड, मिल्कन, थॉम्सन वो थे, साइंटिस्ट थे, उनके पास एक्सपेरिमेंटल सेटअप कैसा था, एक्सपेरिमेंटल सेटअप।
ठीक है, एक्सपेरिमेंटल सेटअप जाना पहचाना एक्सपेरिमेंटल सेटअप है। एक क्या ली उन्होंने, एक वैक्यूम ट्यूब ली, क्या ली, एक इस तरीके से वैक्यूम ट्यूब ली। ओके, इस तरीके से क्या ले ली, एक इस तरीके से वैक्यूम ट्यूब, और इस वैक्यूम ट्यूब के अंदर क्या लगा दिए, दो इलेक्ट्रोड लगा, ध्यान सुनना, क्या लगा दिए, दो इलेक्ट्रोड, एक इलेक्ट्रोड इधर लगा दिया और एक इलेक्ट्रोड इधर लगा दिया। ठीक है, मेटल प्लेट बोल सकते हैं। इलेक्ट्रोड क्या होती है एक्चुअल में, मेटल प्लेट होती है। एक इलेक्ट्रोड इधर लगा दिया, एक इलेक्ट्रोड इधर, और ये क्या है मेरे पास, एक वैक्यूम ट्यूब है, यानी इवैक्यूलेटेड चैम्बर भी बोल सकते हैं हम इसको। ओके, क्लियर हुई बात ना। अब यहाँ पर क्या लगा दिया, इस तरीके से यहाँ से इसको एक एक्सटर्नल सर्किट से जोड़ दिया। अब एक्सटर्नल सर्किट में क्या क्या है हमारे पास, एक इस तरीके से यहाँ पर एक रोहिस्ट्रो लगा रखा है। रोहिस्ट्रो क्या काम करता है, पोटेंशियल डिफरेंस चेंज करने में या फिर करंट चेंज करने में। ठीक है, और इससे क्या लगा दी, एक इस तरीके से यहाँ पर बैटरी लगा दी, क्या लगा दी इस तरीके से एक बैटरी, और ये क्या रखा, इधर क्या रखा, बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल। ध्यान देना, ये क्या है, बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल, और ये क्या है, बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल। ओके, फिर यहाँ पर क्या लगा दिया, एक इस तरीके से की लगा दी, जिससे हम इस सर्किट को ऑन या ऑफ कर सकते हैं, ये लगा दिया। अब ये सर्किट है तो इस सर्किट में करंट मेजर करनी पड़ेगी, और करंट मेजर करने के लिए हमें क्या चाहिए, एक एमीटर चाहिए। तो यहाँ क्या लगा दो, एक एमीटर लगा दो। तो यहाँ कहीं क्या लगा दिया, एक एमीटर लगा दिया। एमीटर क्या लगा दिया, ए। ना सर्किट है, सर्किट में हमें पोटेंशियल डिफरेंस भी मेजर करना होता है कभी कभी, तो यहाँ पर क्या लगा देंगे, पोटेंशियल डिफरेंस। तो इस तरीके से पोटेंशियल डिफरेंस क्या लगा दिया, पोटेंशियोमीटर लगा दिया। ठीक है, और पोटेंशियोमीटर हमेशा कैसे लगता है, पैरेलल में लगता है। तो इस तरीके से क्या लगा दिया, एक पोटेंशियोमीटर लगा दिया। ठीक है, यहाँ बोल सकते हैं वोल्ट मीटर लगा दिया। पोटेंशियोमीटर किसके लिए यूज होता है, एग्जैक्ट वैल्यू निकालने के लिए, और जो वोल्ट मीटर होता है वो अप्रॉक्स वैल्यू निकालता है। ठीक है, आपने ट्वेल्थ में पढ़ा होगा। तो यहाँ पर क्या लगा दिया हमने, एक वोल्ट मीटर लगा दिया। और ये क्या है, एक बैटरी है वी वोल्ट की। ये क्या है, कोई एक की है, ये क्या है मेरे पास, कोई एक रोहिस्टर है। ओके, थोड़ा देर अज्यूम कर लो की क्या है, ओपन है, यानी इसमें कोई भी करंट फ्लो नहीं कर रही है। ओके ना, अब क्या किया उसके बाद यहाँ पर अब photoelectric effect दिखाना है, तो यानी इन दोनों में से किसी एक प्लेट पर क्या करना पड़ेगा हमको, रेडिएशन को इंसिडेंट कराना पड़ेगा। ना किस प्लेट पर कराएं, तो लेनार्ड मिल्किन और हर्ट्ज ने बोला कि इस प्लेट पर कराएंगे, जो प्लेट कहाँ होगी, इस बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से क्या होगी, कनेक्ट होगी। तो इस प्लेट पर क्या कराना है, रेडिएशन को इंसिडेंट कराना है, और रेडिएशन है लाइट, तो लाइट कहीं बाहर से इंसिडेंट करानी पड़ेगी। तो उसके लिए यहाँ पर क्या लगा दी, एक इस तरीके से उन्होंने क्वार्ट्ज की विंडो लगा दी। ठीक है, क्या लगा दी, क्वार्ट्ज की विंडो। अब क्वार्ट्ज की विंडो ही क्यों लगाई, क्योंकि क्वार्ट्ज की विंडो रेडिएशन को एब्जॉर्ब नहीं करती है, यानी बहुत कम एब्जॉर्ब करती है। तो जितना रेडिएशन बाहर से आएगा उतना ही इस प्लेट पर पड़ेगा। तो यहाँ से कुछ रेडिएशन आया और इस पर पड़ा, कहाँ से आ रहा है, बाहर से आ रहा है। ठीक है, रेडिएशन कैसे दिखाएंगे हम, इस तरीके से वेव के टर्म में, क्योंकि अभी हम जिस समय ये क्या हुआ, एक्सप्लेन किया गया इस photoelectric effect को, उस समय उस समय तक हमारे पास क्या थी, हाइगेंस का सिद्धांत है, यानी हाइगेंस का प्रिंसिपल था। हाइगेंस के अकॉर्डिंग लाइट कैसी होती है, वेव नेचर की होती है। तभी मैंने यहाँ पर क्या दिखाया, ये वेव दिखाया। ठीक है, तो यहाँ से क्या आ रहा है, कुछ रेडिएशन आ रहा है, दिस इज रेडिएशन. ये क्या है हमारे पास यहाँ पर, रेडिएशन है, ये रेडिएशन है, और किससे अंदर को आ रहा है, क्वार्ट्ज विंडो से। दिस इज क्वार्ट्ज विंडो, क्वार्ट्ज विंडो, ठीक है, क्वार्ट्ज विंडो। ये क्या है हमारे पास, एक क्वार्ट्ज विंडो है, और ये दोनों क्या है, मेटल प्लेट है, ठीक है, ये दोनों क्या है, मेटल प्लेट है ना। होगा क्या, देखो एक्सपेरिमेंटल उन्होंने क्या देखा कि जो यहाँ से रेडिएशन क्या आ रहा है, इंसिडेंट हो रहा है, ये रेडिएशन जैसे ही इस किस पर पड़ेगा, ये जो मैं यहाँ पर क्या रखी है, प्लेट रखी है, इस प्लेट पर जैसे ही इंसिडेंट होगा यहाँ से इलेक्ट्रॉन क्या होंगे, बाहर होंगे, और वो क्या करेगा, जैसे ही इलेक्ट्रॉन बाहर होंगे वो किसकी तरफ तरफ दौड़ेंगे, इसकी तरफ दौड़ेंगे। क्यों दौड़ेंगे, आंसर बड़ा सिंपल है। देखो यहाँ पर क्या है, अगर जैसे मैं इसको क्लोज करता हूँ ना, अब जो ये वाला जो मेरे पास क्या है टर्मिनल है, या बोल सकते हैं ये जो हमारे पास आ, प्लेट है या मेटल प्लेट है, वो कहाँ पर है, हायर पोटेंशियल पर है, क्योंकि किससे जुड़ी हुई है, पॉजिटिव टर्मिनल से जुड़ी हुई है, तो कहाँ पर होगी ये, हायर पोटेंशियल पर होगी। तो जैसे ही यहाँ से इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होंगे, वो इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होकर कहाँ की ओर दौड़ेंगे, इस हायर पोटेंशियल वाली प्लेट की ओर दौड़ेंगे, क्योंकि इलेक्ट्रॉन में कैसा चार्ज होता है, नेगेटिव चार्ज होता है, तो ये प्लेट क्या करेगी, उनको अट्रैक्ट करेगी। तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन जो बाहर निकले वो इलेक्ट्रॉन कहाँ की ओर दौड़ेंगे, ये इलेक्ट्रॉन है हमारे पास, वो कहाँ की ओर दौड़े, इस पॉजिटिव प्लेट की ओर दौड़े, या बोल सकते हैं इस हायर पोटेंशियल वाली प्लेट की ओर दौड़े, ठीक है। तो दौड़े, जैसे ही दौड़े तो ये कहां पर है, हायर पोटेंशियल पर है। जैसे ही इलेक्ट्रॉन इस पर पहुंचेंगे तो यहां से इलेक्ट्रॉन इस तार के रास्ते होते हुए कहां पहुंच जाएंगे, इस बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल पर पहुंच जाएंगे। जिस टाइम पर ये इलेक्ट्रॉन यहां से निकलकर इस बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल पर पहुंचेंगे, उसी टाइम पर इस बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से कुछ इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे, यानी जितने इलेक्ट्रॉन यहाँ पहुंचे उतने ही इलेक्ट्रॉन इस बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से बाहर निकलेंगे, और यहाँ से होते हुए वे इलेक्ट्रॉन कहाँ पहुंच जाएंगे, इस कहाँ पहुंच जाएंगे, क्या बोलते हैं इसका नाम, इस प्लेट पर पहुंच जाएंगे जिस प्लेट पर ये इंसिडेंट हो रहा था। अब यहाँ से लाइट लगातार इंसिडेंट हो रही है, अगेन यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे और वो कहाँ पहुंचेंगे, इस प्लेट पर पहुंचेंगे, और यहां से फिर होते हुए बैटरी से पास करते हुए कहां पहुंचेंगे, इधर पहुंचेंगे। यानी यहां पर क्या हो रहा है, कुछ इलेक्ट्रॉन क्या कर रहे हैं, एक कंप्लीट साइकिल पूरा कर रहे हैं। इलेक्ट्रॉन कंप्लीट साइकिल पूरा करने का मतलब क्या हुआ, यहां पर चार्ज दौड़ रहा है, चार्ज क्या कर रहा है, मूव कर रहा है। इलेक्ट्रॉन में क्या होता है, चार्ज होता है। तो मैं क्या कहूंगा कि इस सर्किट में क्या हो रहा है, चार्ज मूव कर रहा है, और जब भी कोई चार्ज मूव करता है तो क्या प्रोड्यूस होती है, करंट प्रोड्यूस होती है। ध्यान सुनना, ये बात बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है कि जब भी कोई चार्ज क्या करता है, मूव करता है, क्या प्रोड्यूस होती है, करंट प्रोड्यूस होती है। तो यहां पर चार्ज के मूव करने से कुछ क्या हो जाएगी, करंट प्रोड्यूस हो जाएगी। लेट अस से कितनी करंट प्रोड्यूस हुई, आई करंट प्रोड्यूस हुई। और यहां को क्यों दिखाया मैंने current, because current is move opposite to the direction of electron. जिस इलेक्ट्रॉन, जिस डायरेक्शन में इलेक्ट्रॉन मूव करते हैं उसके ठीक अपोजिट डायरेक्शन में कौन मूव करता है, करंट मूव करती है, ठीक है। और करंट का पता कैसे चले, कैसे चलेगा हमको यहाँ पर, क्योंकि हमको यहाँ पर एमीटर में क्या देखने को मिलेगा, डिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा। तो जैसे ही यहाँ पर लाइट इंसिडेंट हुई, इन दो प्लेटों के बीच का जो क्या था, गैप था, वो क्या हो गया, शॉर्ट सर्किट हो गया, और यहाँ पर क्या होगी, एक करंट स्टेबलाइज हुई। और वो करंट कब स्टेबलाइज हुई, जब यहाँ से कोई रेडिएशन इस पर पड़ा।
और इस करंट को हम बोलते हैं क्या, फोटो इलेक्ट्रिक करंट। इसे हम क्या बोलते हैं, सिंपल फोटो इलेक्ट्रिक करंट या फिर फोटो करंट या सिंपल फोटो इलेक्ट्रिक करंट। क्या बोलते हैं, फोटो इलेक्ट्रिक करंट बोलते हैं। जो करंट यहाँ पर प्रोड्यूस हुई या फिर जो करंट यहाँ पर चली due to this incident of radiation, उसे हम क्या बोलते हैं, फोटो इलेक्ट्रिक करंट बोलते हैं। और जो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर इजेक्ट हुए due to impact of this radiation, इन इलेक्ट्रॉनों को हम बोलते हैं क्या, these electron are known as, क्या बोलते हैं, फोटो इलेक्ट्रॉन। क्या बोलते हैं हम इनको, ध्यान से नाम याद रखना, फोटो इलेक्ट्रॉन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, फोटो इलेक्ट्रॉन बोलते हैं, ठीक है। और जिस मेटल, जो मेटल यहाँ पर रखा हुआ है ना, जिस मेटल से इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हो रहे हैं उस मेटल को हम क्या बोलते हैं, जो यहाँ पर मेटल रखा हुआ है उसे हम क्या बोलते हैं, फोटो मेटल बोलते हैं। क्या बोलते हैं, फोटो मेटल, ठीक है। ये नाम याद रखना, ये नामकरण कर दिया हमने, इन सब अभी काम आएगा। सीधे सीधे बोल देंगे फोटो मेटल, हम सीधे सीधे बोल देंगे फोटो इलेक्ट्रॉन, या बोलेंगे फोटो इलेक्ट्रिक करंट बोल देंगे, ठीक है। इतनी बात क्लियर हुई। तो कुछ इस टाइप का एक्सपेरिमेंटल अरेंजमेंट था और इस टाइप का कुछ इस टाइप का उनको यहाँ पर करंट देखने को मिला। नाउ उसके बाद बहुत सारी स्टडी करी गई, अलग अलग मेटल की यहाँ पर प्लेट रखी गई, जिंक की रखी गई, एल्यूमिनियम की रखी गई, पोटेशियम की रखी गई, यानी बहुत सारे मेटल की प्लेट रखी गई, यानी अलग अलग मेटल की प्लेट के लिए अलग अलग क्या किए गए, एक्सपेरिमेंट किए गए। और फाइनली ये बोला गया या फिर ये कहा गया लेनार्ड मिल्कन और हर्ट्ज के द्वारा, या फिर लेनार्ड मिल्कन थॉम्सन हर्ट्ज, यानी बहुत सारे साइंटिस्ट थे, उनके द्वारा यह बोला गया कि जो यहाँ पर इंड्यूस सॉरी जो करंट है या फिर बोल सकते हैं जो photoelectric effect है वो कुछ बातों पर क्या करता है, डिपेंड करता है। अब वो बातें कौन कौन सी थी, वो चार फैक्टर पर क्या करता है, डिपेंड करता है। तो उन्होंने क्या बोला, experimentally it is found that, तो लिखेंगे हम यहाँ पर, ठीक है, लिख के चलेंगे, क्या बोलेंगे हम, experimentally, experimentally it is found that, it is found that photoelectric effect, photoelectric effect depends upon, depends upon following factor, following factor किस पर डिपेंड करता है वो, जो नीचे दिए गए फैक्टर जो लिखूंगा आपको उन पर डिपेंड करता है, ठीक। जो पहला फैक्टर है वो है हमारे पास क्या, इंटेंसिटी ऑफ लाइट। किस पर डिपेंड करता है, इंटेंसिटी ऑफ लाइट पर डिपेंड करता है, इंटेंसिटी ऑफ लाइट, ठीक है, इंपॉर्टेंट, ठीक है, लिख लो, लिखते चलो, इंटेंसिटी ऑफ लाइट। दूसरा है मेरे पास potential difference between electrode, potential difference PD between electrode, ठीक है, इलेक्ट्रोड के बीच पोटेंशियल डिफरेंस कितना है उस बात पर भी क्या करता है, डिपेंड करता है। तीसरा डिपेंड करता है फ्रीक्वेंसी ऑफ रेडिएशन, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, किस पर डिपेंड करता है, फ्रीक्वेंसी ऑफ रेडिएशन पर डिपेंड करता है, ठीक है। और चौथा डिपेंड करता है फोटोमेटल, ठीक है, किस पर डिपेंड करता है, फोटोमेटल भी डिपेंड करता है। यानी हमने जिंक लिया है या फिर कॉपर लिया है या एल्यूमिनियम लिया है या फिर पोटेशियम लिया है, उस बात पर भी क्या करेगा, डिपेंड करेगा कि हमको यहाँ पर किस टाइप का इफेक्ट देखने को मिलेगा, ठीक है ना। तो ये चार पॉइंट नोट कर लो। उसके बाद हेडिंग डालो सबसे पहले वाली क्या, इंटेंसिटी ऑफ लाइट, किस तरीके से जो photoelectric effect है वो किस पर डिपेंड करता है, इंटेंसिटी ऑफ लाइट पर क्या करता है, डिपेंड करता है, ठीक है। ओके, मैं इसे मिटा दूं, ठीक, क्योंकि मैं अब डायग्राम बनाऊंगा यहाँ पर, ठीक है। हिंट डालिए क्या, इंटेंसिटी ऑफ लाइट पर, ठीक है, इंटेंसिटी ऑफ लाइट क्या है हमारे पास, सबसे पहला इफेक्ट क्या है, इंटेंसिटी ऑफ लाइट पर किस तरीके से डिपेंड करता है, इंटेंसिटी ऑफ लाइट, ठीक है ना। एक्सपेरिमेंटली ये देखा गया कि जो मेरे पास यहाँ पर फोटो इलेक्ट्रिक करंट है, क्या देखा गया एक्सपेरिमेंटली, एक्सपेरिमेंटली ये देखा गया कि जब यहाँ पर फोटो इलेक्ट्रिक करंट है वो इंटेंसिटी ऑफ लाइट के क्या होती है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि अगर मैं अज्यूम करूं कि अगर मैं यहां पर बोलूं इंटेंसिटी और आई के बीच में ग्राफ खींचना चाहूं, किसके बीच, इंटेंसिटी और करंट के बीच, ठीक है। अगर मैं इंटेंसिटी और करंट के बीच ग्राफ खींचना चाहूं तो ये देखा गया कि अगर लाइट की इंटेंसिटी जीरो थी तो करंट भी कितनी थी, जीरो थी। कहने का मतलब ये इंटेंसिटी जीरो होने का मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर कोई लाइट पड़ ही नहीं रही है तो करंट कितनी होगी, जीरो होगी। अगर यहाँ पर इंटेंसिटी ऑफ लाइट कितनी होगी, लेट अस से आई होगी, कितनी होगी, आई। इंटेंसिटी कहने का मतलब ये हुआ कि मैंने यहाँ पर अब एक 20 वॉट का बल्ब लगा दिया। कितने वॉट का बल्ब लगा दिया, 20 वॉट का। मैंने क्या लगाया यहाँ पर, एक 20 वॉट का बल्ब लगाया। कितने वॉट का, 20 वॉट का बल्ब लगाया। और जैसे यहाँ पर 20 वॉट का बल्ब निकाल लगाऊंगा, रेडिएशन लगाने का बल्ब लगाना, ठीक है। बल्ब कैसी लाइट दिखाता है, एक व्हाइट लाइट, ओके। तो यहाँ से बल्ब लगाया हमने, वो रेडिएशन इसमें पड़ेगा और यहाँ से इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे। इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे तो यहाँ क्या होगी, कुछ करंट स्टेबलाइज होगी। और लेट अस से मैं अज्यूम कर रहा हूं यहाँ पर कितनी करंट स्टेबलाइज होगी है, लेट अस से 1 एम्पेयर करंट क्या होगी, स्टेबलाइज होगी, ऐसा देखने को मिला। अज्यूम कर लेता हूँ कितनी एम्पेयर, 1 एम्पेयर करंट क्या हुई, स्टेबलाइज हुई। नाउ मैंने इंटेंसिटी को बढ़ा कितना कर दिया, 40 कर दिया, यानी मैंने अब बल्ब हटाया, कौन सा बल्ब लगा दिया, एक 40 वॉट का बल्ब लगा दिया। और सेम है फ्रीक्वेंसी, उसकी फ्रीक्वेंसी सेम है, लेकिन वो उसका क्या है, पावर क्या कर दी, सॉरी इंटेंसिटी क्या कर दी, बढ़ा दी मैंने, लेकिन फ्रीक्वेंसी सेम है, ध्यान रखना यहाँ पर। अगर मैं अज्यूम करूँ कि मैंने यहाँ पर रेड बल्ब लगा रखा है तो 40 वॉट वाला भी क्या है, रेड ही है, ठीक है। तो जैसे ही मैंने यहाँ पर 40 वॉट का रेड बल्ब लगाया तो मुझे यहाँ पर क्या देखने को मिला कि मेरी करंट कितनी होगी, दो एम्पेयर होगी। ठीक, फिर अगेन मैंने यहाँ पर क्या किया, 60 वॉट का बल्ब लगाया तो मैंने यहाँ पर देखा कि मेरी जो करंट है वो कितनी होगी है, थ्री एम्पेयर होगी है। फिर मैंने यहाँ पर कितने वॉट का लगाया, 80 वॉट का बल्ब लगाया और है वो रेडी, यानी फ्रीक्वेंसी क्या है, सेम है, ध्यान देना फ्रीक्वेंसी सेम है और यानी इंटेंसिटी बढ़ा दी, यानी कितनी कर दी, 80 कर दी, तो यहाँ पर करंट कितने देखने को मिले मेरे को, फोर एम्पेयर देखने को, कुछ ऐसा हमको रिजल्ट देखने को मिला। तो मैं इस टेबल से देख सकता हूँ, डेटा से मैं बता सकता हूँ कि जो इंटेंसिटी है वो क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू करंट है। तो यहाँ से क्या बोल सकता हूँ मैं कि जो इंटेंसिटी ऑफ रेडिएशन है, इंटेंसिटी ऑफ या बोल सकते हैं करंट या फोटो इलेक्ट्रिक करंट, ऐसे बोलो कि जो मेरे पास क्या है, फोटो इलेक्ट्रिक करंट है, फोटो इलेक्ट्रिक करंट है वो क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, intensity of incident radiation, intensity, intensity of incident radiation, incident radiation, incident radiation के क्या है वो प्रपोर्शनल है। तो इसको कह सकता हूँ, इसको मैं अगर आई से रिप्रेजेंट करूँ, स्मॉल आई, तो small I is directly proportional to capital I, capital I for intensity, small I for photo electric current. अगर मैं इनको ग्राफ ड्रॉ करना तो ग्राफ कैसे आ जाएगा बताओ। अगर मैं बोलूँ this axis is for intensity capital I and this axis for current, then the graph must be कैसा होगा, स्ट्रेट लाइन, क्योंकि प्रोपोर्शनल रिलेशन है तो कैसा ग्राफ होगा, स्ट्रेट लाइन ग्राफ होगा जो यहाँ से कुछ इस तरीके से जाएगा। ठीक है, तो कुछ इस टाइप का ग्राफ देखने को मिलेगा किसके बीच, करंट और इंटेंसिटी के बीच। तो ये तो क्या होगा पहला फैक्टर कि इंटेंसिटी ऑफ रेडिएशन किस तरीके से यहाँ पर फ्लो करने वाली करंट को क्या करेगा, इफेक्ट करेगा, या फिर photoelectric effect को क्या करेगा, इफेक्ट करेगा। तो इस तरीके का इफेक्ट हमको देखने को मिलेगा किसके साथ, इंटेंसिटी ऑफ लाइट के साथ। इसे नोट करो। फिर बात करते हैं कि जो ये पोटेंशियल डिफरेंस है इन दो प्लेटों के बीच वो किस तरीके से करंट को क्या करता है, इफेक्ट करता है। ठीक है, अगला लिखो, ठीक है, नोट कर लो पहले, फिर अगला बढ़ते हैं। ठीक, सेकंड, सेकंड लिखो potential difference between the electrode या बिटवीन द प्लेट्स। नेक्स्ट क्या है हमारा पोटेंशियल डिफरेंस, एक मिनट, कौन सा हो गया, सेकंड, सेकंड क्या है, potential difference between the electrode, between electrode, electrode के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस है वो किस तरीके से करंट को क्या करेगा, इफेक्ट करेगा। तो इसके लिए क्या करेंगे, ग्राफ बनाएंगे। तो सबसे पहले मैं अज्यूम कर लेता हूँ वर्टिकल एक्सेस में क्या है मेरे पास, करंट, दिस इज करंट, ये किसको दिखा रहा है, करंट को दिखा रहा है। और अज्यूम कर लो हॉरिजॉन्टल एक्सेस में क्या है मेरे पास, यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस, यहाँ क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस है, और इधर को कैसा है, नेगेटिव, सॉरी पॉजिटिव एज्यूम कर लिया इधर को, और इधर को कैसा है मेरे पास, नेगेटिव है, ठीक, ये ध्यान देना, ये पॉजिटिव है या नेगेटिव, और यहाँ पर क्या होगा फिर जीरो, यहाँ पर जीरो पोटेंशियल है, यहाँ को पॉजिटिव, यहाँ को नेगेटिव। ना अब हम नेगेटिव पॉजिटिव किसकी हेल्प से करेंगे, इस रोहिस्टर की हेल्प से, ठीक, या फिर ऐसा करके इसको उल्टा कर देंगे, क्या हो जाएगा, पॉजिटिव नेगेटिव ऐसा हो जाएगा, ठीक है, ऐसा भी कर सकते हैं हम। ना सबसे पहले केस में क्या करना चाह रहे हैं हम, मैं ऐसा बोल रहा हूं कि मैंने यहां पर पोटेंशियल डिफरेंस लगाया ही नहीं है, यानी बैटरी लगा ही नहीं है, बैटरी मैंने इस तरीके से लगा ही नहीं है, और यहां से मैंने क्या कर दिया, शॉर्ट सर्किट कर दिया विदाउट बैटरी, यानी इनिशियली पोटेंशियल कितना है मेरा, जीरो है, ऐसा अज्यूम कर लिया। ना हम पढ़ते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक में, जब भी किन्हीं दो टर्मिनल के बीच पोटेंशियल जीरो हो जाता है तब वहां पर कोई भी करंट फ्लो नहीं करती है। तो इस फोटो इलेक्ट्रिक के केस में भी ऐसा ही होना चाहिए था कि मैंने जैसे ही यहाँ पर बैटरी को हटाकर इसे मैंने यहाँ पर शॉर्ट सर्किट कर दिया, क्या कर दिया, इस बैटरी को हटाया तभी तो पोटेंशियल जीरो होगा, इस बैटरी को हटा दिया मैंने यहाँ पर, यानी खाली यहाँ पर यहाँ पर वायर है, यानी पोटेंशियल डिफरेंस इन दो टर्मिनल के बीच कितना है, जीरो है, तो यहाँ पर कोई भी करंट फ्लो करनी नहीं चाहिए थी। लेकिन जब एक्सपेरिमेंट किया लेनार्ड मिल्कन और हर्ट्ज ने या फिर थॉम्सन ने, उन्होंने देखा कि जैसे ही मैंने यहाँ पर क्या कराया, ये फोटो, ये रेडिएशन इंसिडेंट कराया, तब यहाँ पर करंट देखने को मिली, एक चौंकाने वाला रिजल्ट देखने को मिला। क्या हुआ कि जब क्या था, जब हमारा पोटेंशियल जीरो था तब यहाँ पर कुछ करंट देखने को मिली, इतनी करंट देखने को मिली, ठीक है। अब ऐसा क्यों हुआ, एक चौंकाने वाली बात है। देखो ऐसा इसलिए हुआ कि जब यहाँ पर थोड़ी देर कुछ ऐसा केस है, मैं मिटा रहा हूँ, ठीक है, आप मत मिटाना, मैं मिटा रहा हूँ, ऐसा केस है, बैटरी है ही नहीं, यहाँ पर बैटरी है ही नहीं, ये क्या कर रखा है, शॉर्ट सर्किट कर रखा है, इस तरीके से क्या कर दिया, शॉर्ट सर्किट, ठीक है, शॉर्ट सर्किट हो गया, समझ में आ रहा है, शॉर्ट सर्किट हो गया इस तरीके से। नाउ यहां से क्या हुआ, रेडिएशन इंसिडेंट हुआ, अब इलेक्ट्रॉन तो बाहर निकले ना, एक्चुअल में हुआ क्या होगा कि जो रेडिएशन यहां से इंसिडेंट हो रहा है, इलेक्ट्रॉन ने उनको क्या किया होगा, एब्जॉर्ब किया होगा, यानी उनको लिया होगा, यानी उसको एब्जॉर्ब किया, और एब्जॉर्ब करने के बाद इस मेटल के सरफेस से क्या हुए, बाहर निकले। जब वो बाहर निकले उनके पास क्या थी, कुछ वेलोसिटी थी, ठीक है, ध्यान सुनना, जब वो बाहर निकले उनके पास क्या थी, कुछ वेलोसिटी थी, यानी वेलोसिटी थी कहने का मतलब क्या हुआ, जिस पार्टिकल के पास वेलोसिटी होती है उसके बाद क्या होती है, काइनेटिक एनर्जी, यानी जो इलेक्ट्रॉन इस मेटल के सरफेस से बाहर निकल रहे हैं उनके पास क्या है, काइनेटिक एनर्जी है, और वो कुछ काइनेटिक एनर्जी से कहाँ की ओर भाग रहे हैं, इधर की ओर भाग रहे हैं, क्योंकि जगह ही इधर की ओर है तो इधर की ओर भागेंगे। और जैसे ही यहाँ पर जाएंगे इस मेटल के सरफेस से टकराएंगे, टकराने के बाद वो क्या करेंगे, उसमें इतनी इनफ काइनेटिक एनर्जी है, वो क्या कर जाएंगे, इस सर्किट को क्या कर जाएंगे, कंप्लीट कर जाएंगे। उतनी काइनेटिक एनर्जी उनके पास है जब वो क्या हो रहे हैं, इस मेटल के सरफेस से बाहर निकल रहे हैं, और वो इतनी तेज बाहर निकल रहे हैं, वो इससे टकराएंगे और इस पूरे सर्किट से होते हुए फिर से कहाँ पहुंच जाएंगे, इस, इस वाले प्लेट में पहुंच जाएंगे, अगेन इस इलेक्ट्रोड में पहुंच जाएंगे, यानी वो एक कंप्लीट साइकिल पूरा कर लेंगे। यानी इस तरीके से चार्ज क्या कर जाएगा, मूव कर जाएगा। अगर चार्ज मूव करेगा तो क्या कर जाएगी, करंट फ्लो कर जाएगी। तो इस तरीके से जब मैंने यहाँ पर कोई पोटेंशियल डिफरेंस नहीं लगा रखा था तब भी यहाँ पर क्या हो रहा है, करंट फ्लो हो रही है, ठीक है। तब भी यहाँ पर क्या हो रही है, इस तरीके से करंट फ्लो हो रही है। यानी जब पोटेंशियल डिफरेंस जीरो है तब इतनी करंट क्या कर रही है, फ्लो कर रही है। नाउ अब मैं क्या लगा रहा हूं, यहाँ पर कुछ पोटेंशियल डिफरेंस लगा रहा हूं, ठीक है। फिर वही बैटरी मैंने दोबारा लगा दी, देखो इस तरीके से वो वाली बैटरी क्या लगा दी मैंने यहाँ पर दोबारा लगा दी। अब मैंने पोटेंशियल डिफरेंस यहाँ पर दोबारा लगा दिया वी वोल्ट का। नाउ अब इस पोटेंशियल डिफरेंस को मैं कम ज़्यादा कर सकता हूँ, किसकी हेल्प से, इस रोहिस्ट्रो की हेल्प से, ठीक है ना। अब मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस को इंक्रीज कर रहा हूँ। मैंने थोड़ा सा पोटेंशियल डिफरेंस पहले जीरो था, जीरो से कितना कर दिया, इतना कर दिया, ठीक है। जीरो से थोड़ा सा मैंने क्या कर दिया, इंक्रीज कर दिया। देखा गया कि जैसे मैंने यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस इंक्रीज किया, यहाँ पर करंट थोड़ा सा क्या कर गई, इंक्रीज कर गई। करंट पहले इतनी थी, अब कितनी होगी, इतनी होगी। मैंने फिर से यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस और इंक्रीज किया, यानी यहाँ पर और इंक्रीज किया, पहले एक वोल्ट था, अब दो वोल्ट कर दिया, पोटेंशियल डिफरेंस इंक्रीज कर दिया। तो फिर देखा गया पोटेंशियल डिफरेंस इंक्रीज करने से यहाँ पर थोड़ा सा करंट क्या कर गई, और इंक्रीज कर गई। अब करंट कौन दिखा रहा है हमको, ये दिखा रहा है एमीटर, और पोटेंशियल डिफरेंस कौन दिखा रहा है, ये वोल्ट मीटर दिखा रहा है, ठीक है, ये ध्यान देना। फिर अगेन मैंने यहाँ पर थोड़ा सा और पोटेंशियल डिफरेंस इंक्रीज किया, थोड़ा सा करंट और बढ़ गई, बढ़ गई इस तरीके से। नाउ अब देखो उसके बाद जो रिजल्ट था वो अगेन चौंकाने वाला था। मैंने और यहाँ पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ाया, माना यहाँ पर तक कितना वोल्ट हो गया था, चार वोल्ट हो गया था, ठीक है। मैंने इसको पांच वोल्ट किया, बढ़ा के कितना कर दिया, पांच वोल्ट। यहाँ पर कोई भी करंट में चेंज नहीं आया। मैंने फिर यहाँ पर बढ़ाया, मैंने दो वोल्ट, सॉरी पांच वोल्ट था, सात वोल्ट कर दिया। मैंने देखा यहाँ पर कोई भी करंट में चेंज नहीं आया। मैंने इसको नौ वोल्ट कर दिया, फिर भी यहाँ पर कोई करंट में चेंज नहीं आया। मैंने इसको दस वोल्ट किया, फिर भी करंट में चेंज नहीं आया। मैंने इसको ग्यारह वोल्ट कर दिया, फिर भी यहाँ पर करंट में चेंज नहीं आया, फिर भी यहाँ पर करंट में चेंज नहीं आया। यानी अब इस पर्टिकुलर पॉइंट के बाद करंट क्या हो गई है, कांस्टेंट हो गई है। क्या हो गई है, करंट कांस्टेंट हो गई है। और इस कांस्टेंट करंट को हम क्या बोलते हैं, सैचुरेशन करंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम, सैचुरेशन करंट बोलते हैं। एक बात ध्यान देनी है कि ये जो यहां पर एक्सपेरिमेंट हो रहा है ये कहां पर हो रहा है, एक कांस्टेंट इंटेंसिटी पर हो रहा है। अगर मैं ये बोलूं कि मैंने यहाँ पर चालीस वाट का बल्ब लगा रखा है तो हर टाइम कितने वाट का बल्ब है, चालीस वाट का ही बल्ब है। यानी इंटेंसिटी कितनी इसकी है, कैपिटल आई इंटेंसिटी है, ठीक है। इंटेंसिटी क्या है, कांस्टेंट है, लेकिन पोटेंशियल डिफरेंस क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। तो क्या देखा गया कि after a point potential difference बढ़ाने पर करंट में इंक्रीज या फिर चेंज नहीं हो रहा है। अब ऐसा क्यों हो रहा होगा, समझने वाली बात है, ऐसा क्यों हो रहा होगा कि मतलब अब करंट इंक्रीज क्यों नहीं हो रही है, यहां से यहां तक तो इंक्रीज करी तो इसके बाद इंक्रीज क्यों नहीं हुई, क्या हो सकता है आपका आंसर। देखो अब देखो इनिशियली क्या था, जब यहां पर कितना था, जीरो क्या था, पोटेंशियल डिफरेंस था। जब पोटेंशियल डिफरेंस कितना था, जीरो पोटेंशियल डिफरेंस था।
अब क्वेश्चन यह है कि यहाँ से कितने इलेक्ट्रॉन निकल रहे होंगे, वो किस पर डिपेंड कर रहा था, इंटेंसिटी पर डिपेंड कर रहा था। अभी हमने पढ़ा ना, बिकॉज, uh, इंटेंसिटी, uh, जो करंट है वो किसके प्रोपोर्शनल है, इंटेंसिटी के प्रोपोर्शनल है। यानी जितनी ज़्यादा इंटेंसिटी उतनी ज़्यादा करंट, जितनी ज़्यादा इंटेंसिटी उतनी ज़्यादा करंट, और जो ज़्यादा करंट है वो किस पर डिपेंड करेगी, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पर। यानी जितने ज़्यादा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन उतनी ज़्यादा इंटेंसिटी। या मैं ये भी बोल सकता हूँ यहाँ पर जो पिछला रिलेशन है, पहला वाला जो रिलेशन उसको मैं ऐसा ही बोल सकता हूँ कि number of photo electron, number of photo electron is directly proportional to intensity. Number of photo electron is directly proportional to intensity. कि यहाँ पर कितने फोटो इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे वो किसके प्रोपोर्शनल है, इंटेंसिटी के प्रोपोर्शनल है। अभी मैं अज्यूम कर रहा हूं कि मैंने यहाँ पर कितने वॉट का बल्ब लगा रखा है, 40 वॉट का बल्ब लगा रखा है, और मैं अज्यूम कर रहा हूं कि जब इंटेंसिटी I इक्वल टू कितना है, 40 है, तब यहाँ पर जो नंबर ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन है वो कितने अज्यूम कर लिया मैंने, 20 अज्यूम कर लिया, या 10 अज्यूम कर लो, थोड़ा सा सिंप्लीफाई करने के लिए। कितने हैं, 10 इलेक्ट्रॉन हैं। कितने हैं, 10 इलेक्ट्रॉन यहाँ से बाहर निकल रहे हैं। कितने इलेक्ट्रॉन बाहर निकल रहे हैं यहाँ से, 10 इलेक्ट्रॉन बाहर निकल रहे हैं, ठीक है। और जैसे ही यहाँ से 10 इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे, जब पोटेंशियल डिफरेंस जीरो था, जब पोटेंशियल डिफरेंस जीरो था तो 10 के 10 इलेक्ट्रॉन यहाँ पर नहीं पहुंच पा रहे होंगे। ऐसा तो हो रहा होगा कि 10 इलेक्ट्रॉन यहाँ से बाहर निकले और 10 के 10 इलेक्ट्रॉन यहाँ नहीं पहुंच पाए। कब, जब पोटेंशियल डिफरेंस कितना था, जीरो था। लेकिन मैंने जैसे जैसे यहाँ पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ाया, यानी इसको मैंने पॉजिटिव किया, तो अज्यूम कर लो कि जब पोटेंशियल डिफरेंस जीरो था तो यहाँ पर सिर्फ कितने इलेक्ट्रॉन पहुंच पा रहे थे, 5 इलेक्ट्रॉन, तो इतनी करंट फ्लो कर रही थी। लेकिन जैसे मैंने पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ाया यहाँ पर, यानी इसको पॉजिटिव पोटेंशियल पर रखा, तो मैंने अज्यूम कर लिया जो 5 कर रहे थे आप कितने कर रहे हैं, 7 कर रहे हैं। मैंने थोड़ा यहाँ पर और पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ाया, आप कितने कर रहे हैं, 9 कर रहे हैं, थोड़ा और करंट बढ़ जाएगी फिर, यानी फिर मैंने यहाँ पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ाया, आप कितने कर रहे हैं, 10 कर रहे हैं। अब 10 ही तो निकल रहे थे वहां पर और 10 के 10 वहां पहुंच गए। फिर उसके बाद जैसे ही 10 यहाँ पहुंचे और 10 निकलेंगे, फिर 10 यहाँ पहुंचेंगे और 10 निकलेंगे, फिर 10 यहाँ पहुंचेंगे और 10 निकलेंगे। क्या 10 से ज्यादा इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं? नहीं निकल रहे हैं। यानी मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन निकल सकते हैं यहाँ से, 10 इलेक्ट्रॉन निकल सकते हैं, ठीक है, यानी पर सेकंड ऐसा बोल सकते हैं हम, ठीक है। तो ऐसा 10 इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं, तो आफ्टर दिस पॉइंट, यानी जब 10 के 10 इलेक्ट्रॉन यहाँ पहुंच गए, उसके बाद क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो यहाँ पहुंच रहे हैं पर सेकंड वो क्या हो गया है, कांस्टेंट हो गया है। वो कितना हो गया है, 10 हो गया है। तो उसका मतलब यहाँ पर आप करंट में कोई भी इंक्रीज होगा ही नहीं, आप चाहे पोटेंशियल को कितना ही बढ़ा दो। क्लियर हुई बात? ये समझ में आया कि सैचुरेशन क्यों आ रहा है यहाँ पर, ठीक, ऐसा देखने को मिलेगा। नाउ अब मुझे क्या करना है, इस करंट को जीरो करना है। देखो जीरो पोटेंशियल पर है, जीरो तो है नहीं। अब ये करंट जीरो कब होगी, उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, आपका आइडिया क्या कहता है कि मुझे इस करंट को जीरो करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा। आप बोलोगे कि मैं यहाँ पर जो ये पॉजिटिव टर्मिनल है या फिर जो पॉजिटिव पोटेंशियल पर है ये टर्मिनल, ये मेरे पास इलेक्ट्रोड है, इसे कहाँ रख दूंगा मैं, नेगेटिव टर्मिनल पर रख दूंगा, ताकि इलेक्ट्रॉन क्या कर ले, ये रिपेल कर ले और इलेक्ट्रॉन इस तक पहुंचेंगे ही नहीं, तो करंट अपने आप क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। ऐसा ही सोच सकते हो ना आप, ऐसा ही सोच, सोच रहे हो दिमाग में।
तो देखो होगा क्या, अब मैं क्या कर रहा हूं, पोटेंशियल को नेगेटिव कर दे रहा हूं। पोटेंशियल नेगेटिव करने का मतलब क्या हुआ कि ये जो प्लेट है इस प्लेट को कहां रख दूंगा मैं, नेगेटिव पोटेंशियल पर रख दूंगा। और उसको कैसे रखूंगा, इस बैटरी को उल्टा कर दो, वो कहां चली जाएगी, नेगेटिव पोटेंशियल में चली जाएगी, ठीक है। तो जैसे मैं इसको नेगेटिव पोटेंशियल में रखूंगा ये क्या करेगी, इलेक्ट्रॉन को रिपेल करना स्टार्ट कर देगा। यानी जो यहाँ पर पांच इलेक्ट्रॉन पहुंच रहे थे, जैसे मैं इसको क्या करूंगा, नेगेटिव पोटेंशियल पर रखूंगा, तो यहाँ पर सिर्फ कितने इलेक्ट्रॉन पहुंच पाएंगे, चार इलेक्ट्रॉन पहुंच पाएंगे। यानी जो सबसे कम एनर्जी वाला इलेक्ट्रॉन होगा वो रुक जाएगा। जैसे मैं इसको नेगेटिव में करूंगा, जो यहाँ पर सबसे कम एनर्जी, कम काइनेटिक एनर्जी वाला इलेक्ट्रॉन होगा वो रुक जाएगा। लेकिन जो चार जो मेरे पास बचे हुए इलेक्ट्रॉन हैं उनकी काइनेटिक एनर्जी बहुत ज़्यादा है, तो फिर भी इस तक पहुंच रहे हैं, तो फिर भी इस पर करंट फ्लो करेगी। मैंने इसका क्या किया, अगेन कम किया, अगेन क्या किया, पोटेंशियल को नेगेटिव किया। अब जो चार इलेक्ट्रॉन पहुंच रहे थे अब सिर्फ कितने पहुंच पाएंगे, तीन ही पहुंच पाएंगे, यानी करंट थोड़ा सा और क्या कर जाएगी, डिक्रीज कर जाएगी। अगेन मैंने क्या किया, यहाँ पर पोटेंशियल और कम किया, मैंने पोटेंशियल और कम किया, या नेगेटिव पोटेंशियल किया, तो यहाँ पर जो पहले तीन पहुंच रहे थे आप सिर्फ दो पहुंच पाएंगे, ठीक है। अब, अब दो इलेक्ट्रॉन ऐसे हैं जिनकी एनर्जी अब भी ज़्यादा है, ठीक है, सिर्फ दो पहुंच पा रहे हैं, यानी दो इलेक्ट्रॉन अब भी ज़्यादा है, उसकी एनर्जी क्या है, यहाँ पर जो नेगेटिव पोटेंशियल लगा रखा है उसको क्या कर जा रहे हैं, वो ओवरकम कर जा रहे हैं, यानी उस पोटेंशियल को पार कर जा रहे हैं वो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं और नेगेटिव करूंगा और मैं और नेगेटिव किया, अब सिर्फ क्या पहुंच रहा है यहाँ पर, एक इलेक्ट्रॉन पहुंच रहा है। मैंने इसको और नेगेटिव किया, अब यहाँ पर जो लास्ट वाला इलेक्ट्रॉन था जिसकी काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम थी वो भी क्या हो गया, रुक गया। यानी ये जो पोटेंशियल रिक्वायर है यहाँ पर, this is potential is V naught, this potential V naught is require to stop the electron which have maximum kinetic energy, ठीक है। क्योंकि यहां पर जो इलेक्ट्रॉन है, हर इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी क्या है, अलग अलग है, हर इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी क्या है, अलग अलग है। और मैं अगर उस इलेक्ट्रॉन को रोकना चाहता हूं जिसकी काइनेटिक एनर्जी या फिर जिसकी वेलोसिटी मैक्सिमम है, तो मुझे यहां पर कितना पोटेंशियल करना पड़ेगा, वी नॉट पोटेंशियल करना पड़ेगा। तो जैसे ही मैं इस पोटेंशियल वी नॉट पर पहुंचूंगा, मेरी करंट कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। और ये ग्राफ कुछ मुझे कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इस तरीके से क्या हो गई, ये करंट कितनी हो गई है यहाँ पर, जीरो हो गई है। कहां पर, इस वी नॉट पर। और जो वी नॉट जो पोटेंशियल है, इसका एक नाम बोलते हैं हम, इसे हम बोलते हैं क्या, स्टॉपिंग पोटेंशियल। क्या बोलते हैं, स्टॉपिंग पोटेंशियल बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम इसको, स्टॉपिंग पोटेंशियल। इसका नाम क्या है, स्टॉपिंग पोटेंशियल है। तो एट स्टॉपिंग पोटेंशियल कौन सा इलेक्ट्रॉन रुकेगा, जिसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, मैक्सिमम होगी, ठीक है। तो किस, कौन सा इलेक्ट्रॉन रुकेगा यहां पर, जिसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, मैक्सिमम होगी। ओके, तो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगी, तो अगर मैं यहां से काइनेटिक एनर्जी, मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी, this is equal to half of एम वी स्क्वायर, यानी वी मैक्स का स्क्वायर ये आ जाएगा, ठीक है। यानी ये उसी इलेक्ट्रॉन की तो एनर्जी होगी जिसकी वेलोसिटी क्या होगी, मैक्सिमम होगी। एम क्या है यहाँ पर, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन। अब यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस कितना है, वी नॉट है, तो यहाँ पर इलेक्ट्रिकल एनर्जी कितनी होगी, V naught multiply by charge in electron. Because अगर हम क्या बोलें, क्या होता है हमारे पास, एनर्जी ई इक्वल टू क्या होता है, एनर्जी यू इक्वल टू क्या होता है, electrostatic energy U E is equal to क्या होता है, potential difference multiply by charge तो होता है, ठीक है। पढ़ा है आपने क्लास ट्वेल्थ में कि यू ई यानी electrostatic potential energy is equal to V naught यानी potential difference multiply by charge, simple सी बात हुई। तो ये किसके बराबर होगा यहाँ पर, this is equal to charge in electron multiply by E V naught. और ये जो रिलेशन है ना, बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन है। क्या है ये, इंपॉर्टेंट रिलेशन, I am P, ठीक है। क्या है ये, इंपॉर्टेंट रिलेशन है, ठीक। क्लियर हुई बात, ओके। ना ये तो कहां पर था, एक कांस्टेंट इंटेंसिटी आई पर था ना। जब मैं यहां पर इंटेंसिटी क्या करता हूं, इंक्रीज करता हूं, मैंने इंटेंसिटी को क्या किया, इंक्रीज किया। अभी इंटेंसिटी कितनी है, आई है। अब मैंने इंटेंसिटी को क्या कर दिया, दोगुना कर दिया। जैसे ही मैं इंटेंसिटी को दोगुना करूंगा, अभी हमने पढ़ा कि जो करंट होगी क्या होगी, प्रोपोर्शनल टू द इंटेंसिटी होगी, तो करंट क्या कर जाएगी, इंक्रीज कर जाएगी। तो यहां पर अगेन जो जीरो पोटेंशियल पर करंट इतनी दिख रही थी, अब कितनी दिखेगी, इतनी दिखेगी, क्योंकि इंटेंसिटी क्या कर दी है, बढ़ा दी है। फिर उसके बाद हम पोटेंशियल को बढ़ाएंगे तो कुछ इस तरीके से आएगा मेरे पास। और एक टाइम पर मैंने अज्यूम कर लिया, जैसे मैंने इंटेंसिटी बढ़ाई, जहां यहां दस इलेक्ट्रॉन निकल रहे थे, अब कितने निकल रहे हैं, बीस इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं। अगर बीस इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं तो पर सेकंड बीस इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं, तो वो भी एक टाइम के बाद खत्म हो जाएंगे। तो उसके बाद क्या हो जाएगी, करंट हमारी सैचुरेटेड हो जाएगी, यानी कांस्टेंट हो जाएगी। यानी बीस इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं, बीस पहुंच जा रहे हैं, बीस इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं, बीस पहुंच जा रहे हैं। यानी ऐसा नहीं हो रहा है कि किसी टाइम इक्कीस निकल रहे हैं, किसी टाइम पच्चीस निकल रहे हैं। यानी एक पर्टिकुलर पोटेंशियल डिफरेंस के बाद क्या हो जाएगा, ये सैचुरेशन करंट क्या हो जाएगी, सैचुरेटेड हो जाएगी इस तरीके से, ठीक। तो यहाँ पर मुझे कुछ इस टाइप का ग्राफ देखने को मिलेगा, किसके लिए, जब हमारे पास इंटेंसिटी कितनी हो गई है, दोगुनी हो गई है। अगेन जब मैं फिर उसके बाद एक्सपेरिमेंटली ये देखा गया, जब हमने क्या किया, पोटेंशियल डिफरेंस को नेगेटिव किया, पोटेंशियल डिफरेंस को क्या किया, नेगेटिव किया। अगेन मुझे यहाँ पर ग्राफ देखने को मिलेगा, लेकिन इस टाइम पर जो इस नेगेटिव एक्सेस में ग्राफ देखने को मिला वो कुछ इस टाइप का ग्राफ देखने को मिला। यानी in both the cases the value of stopping potential is same. ध्यान सुनना इस बात को, in both the cases value of stopping potential is same, यानी वो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी वाला जो इलेक्ट्रॉन है वो इंटेंसिटी पर डिपेंड कर ही नहीं रहा है। या मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी है जो इलेक्ट्रॉन की, वो किस पर डिपेंड नहीं कर रही है, इंटेंसिटी पर डिपेंड नहीं कर रही है। तो दिस ग्राफ शोज, यानी यहां पर क्या हो रहा है, पोटेंशियल डिफरेंस सेम पॉइंट पर मिल रहा है, sorry stopping potential same point पर मिल रहा है, जैसे कि इस इंटेंसिटी के लिए मिला था वही पॉइंट इस इंटेंसिटी के लिए भी मिल रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि जो मेरे पास काइनेटिक एनर्जी है इलेक्ट्रॉन की, वो किस बात पर डिपेंड नहीं कर रही है, इंटेंसिटी पर डिपेंड नहीं कर रही है। तो यहाँ से इंपॉर्टेंट क्या आप बात कर रहे हैं, kinetic energy is not depend upon, not depends अपॉन किस पर, इंटेंसिटी। इंटेंसिटी पर डिपेंड नहीं करी, intensity of radiation, intensity of radiation पर डिपेंड कर ही नहीं रही है। अगर करती तो हमें यहां पर ये वैल्यू यहां पर नहीं देखने को मिलती, इससे कुछ दूर देखने को मिलती, ठीक है। हम ये बोल सकते हैं जो स्टॉपिंग पोटेंशियल है उसकी वैल्यू किस पर डिपेंड नहीं करती है, इंटेंसिटी पर डिपेंड नहीं करती है। तो इंटेंसिटी पर सिर्फ कौन डिपेंड कर रहा है, करंट डिपेंड कर रही है, हाँ कर रही है, वो क्या कर जा रही है, इंक्रीज कर जा रही है। जब इंटेंसिटी इतनी थी अब इतनी हो गई है, यानी बढ़ाने पर क्या हो गई, दो गुना करने पर वो क्या होगी, कुछ बढ़ गई। और कैसे बढ़ेगी, वो लीनियरली बढ़ेगी, हमको पता है। ओके, तो ये क्या है, इंपॉर्टेंट लाइन है। Intense kinetic energy of electron does not, kinetic energy of electron, of electron is not depend upon intensity of radiation, ठीक है, क्लियर हुई बात। ओके, तो ये तो हो गया किस तरीके से पोटेंशियल डिफरेंस पर हमारी करंट क्या कर रही है, डिपेंड कर रही है ना। अब देखते हैं डिपेंडेंस ऑन इंटेंसिटी, तो किस तरीके से जो इंटेंसिटी पर किस तरीके से डिपेंड करेगी, ठीक है। एक्चुअल में जो यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी है ना वो इंटेंसिटी पर डिपेंड करती है। तो अगला लिखो इंटेंसिटी ऑफ रेडिएशन, तो थर्ड पॉइंट है इंटेंसिटी ऑफ रेडिएशन, इसको नोट कर लो, मिटाना पड़ेगा मेरे को। थर्ड पॉइंट है हमारे पास क्या, intensity of radiation. Intensity of radiation. Third है हमारे पास क्या, इंटेंसिटी, सॉरी इंटेंसिटी नहीं, frequency of radiation, sorry sorry sorry, very very sorry, कभी कभी गलत हो जाता है। थर्ड क्या है, frequency of radiation, frequency of radiation, ठीक है। तो अगेन एक्सपेरिमेंट किया गया, अब यहाँ पर फ्रीक्वेंसी ऑफ रेडिएशन देख रहे हैं तो यहाँ पर इंटेंसिटी क्या कर देंगे, कांस्टेंट कर देंगे, ठीक है। जैसे पिछले वाले लेक्चर में हमने इंटेंसिटी के लिए देख रहे थे, हमने इंटेंसिटी वेरी कर रही थी लेकिन फ्रीक्वेंसी को क्या किया, कांस्टेंट किया। नाउ यहाँ पर क्या करेंगे, हम फ्रीक्वेंसी को चेंज करेंगे लेकिन इंटेंसिटी क्या रहेगी, कांस्टेंट रहेगी, ठीक है। ये क्या है, उसके लिमिटेशन है, यानी कुछ एक ना एक वेरिएबल क्या करना पड़ेगा हमको, कांस्टेंट रखना पड़ेगा। ओके, फ्रीक्वेंसी चेंज होगी लेकिन इंटेंसिटी क्या रहेगी, कांस्टेंट रहेगी। और अब यहाँ पर हम करंट और किसके बीच, पोटेंशियल डिफरेंस के बीच ग्राफ देखेंगे। देखो इस एक्सेस में क्या अज्यूम कर लो, दिस इज करंट, ये क्या है मेरे पास, करंट है। और इस एक्सेस में क्या है, दिस इज पोटेंशियल डिफरेंस। और यहाँ को कैसा पोटेंशियल डिफरेंस है, पॉजिटिव, और यहाँ को कैसा है हमारा, नेगेटिव। इधर को पॉजिटिव, इधर को नेगेटिव, और यहाँ पर क्या है, जीरो है, ठीक है। नाउ अब हमने अब थोड़ी देर पहले पढ़ा, ठीक है, at any frequency mu one, कहाँ पर देखो, सबसे पहले किस पर देखो, म्यू वन फ्रीक्वेंसी पर देखो, तो कैसा ग्राफ देखने को मिला, अभी हमने डिस्कस किया, यहाँ से कुछ ग्राफ ऐसे आएगा, ठीक है, और यहाँ पे सैचुरेशन करंट देखने को मिलेगी मुझे, आफ्टर ए पॉइंट, और इसको पीछे ऐसा करूंगा तो कुछ इस टाइप का ग्राफ देखने को मिलेगा। And this is stopping potential. Let us say this stopping potential V naught one. V naught one कहने का मतलब क्या हुआ, ये किसके लिए है stopping potential, this mu one frequency के लिए है। कितने, किसके लिए है, म्यू वन फ्रीक्वेंसी के लिए। ना अब मैंने क्या किया है, फ्रीक्वेंसी बढ़ाई, फ्रीक्वेंसी बढ़ाई कितनी कर दी मैंने यहाँ पर, म्यू टू कर दी। कितनी कर दी, फ्रीक्वेंसी बढ़ाकर म्यू टू कर दी। तो ये देखा गया कि स्टॉपिंग पोटेंशियल की वैल्यू भी क्या हो गई, इंक्रीज हो गई। क्या देखा गया, स्टॉपिंग पोटेंशियल की वैल्यू क्या हो गई, इंक्रीज हो गई। और करंट सेम रही, सैचुरेशन करंट सेम रही, सैचुरेशन करंट सेम रही, लेकिन स्टॉपिंग पोटेंशियल की वैल्यू क्या होगी, चेंज होगी। कुछ इस टाइप का ग्राफ देखने को मिला। अभी मुझे स्टॉपिंग पोटेंशियल यहाँ पर देखने को मिला। जैसे मैंने फ्रीक्वेंसी क्या करी, बढ़ाई। देखो फ्रीक्वेंसी म्यू वन से कितनी करी, म्यू टू करी, और म्यू टू क्या है, ग्रेटर देन म्यू वन है। तो फ्रीक्वेंसी बढ़ाने पर यह देखा गया एक्सपेरिमेंटली कि जो स्टॉपिंग पोटेंशियल की वैल्यू क्या हो गई है, इंक्रीज हो गई है। Mu naught two is greater than mu naught one. Okay, मैं थोड़ा सा और फ्रीक्वेंसी बढ़ाई, फ्रीक्वेंसी बढ़ाई कितना कर दिया मैंने यहाँ पर, म्यू थ्री कर दिया। जैसे मैंने फ्रीक्वेंसी को म्यू थ्री किया, अगेन यहाँ पर जो स्टॉपिंग पोटेंशियल है वो क्या कर गया, इंक्रीज कर गया, लेकिन करंट क्या रही, सेम रही, करंट सेम रही, यानी सैचुरेशन, सैचुरेटेड करंट सेम रही, लेकिन जो मेरे पास क्या है यहाँ पर ये फ्रीक्वेंसी है, सॉरी जो स्टॉपिंग पोटेंशियल है वो क्या कर गया, इंक्रीज कर गया। ठीक है, तो यहाँ से हमको क्या पता चला कि stopping potential increase with frequency. तो इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है यहाँ पर मेरे पास, stopping potential, stopping potential, potential increase with increase in frequency, with increase, ऊपर को sign, increase in frequency, in frequency. ठीक है, फ्रीक्वेंसी पर इंक्रीज करने पर स्टॉपिंग पोटेंशियल की वैल्यू क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। अगर स्टॉपिंग पोटेंशियल की वैल्यू इंक्रीज हो रही है, इसका मतलब क्या चेंज हो रहा होगा, अब सोचो, अब सोचने वाली बात है यहाँ पर। अगर स्टॉपिंग पोटेंशियल चेंज हो रहा है तो यहाँ पर क्या चेंज हो रहा होगा, एक्चुअल में क्या चेंज हो रहा होगा, काइनेटिक एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या हो रही होगी, चेंज हो रही होगी। So this relation show that kinetic energy of electron depend upon frequency. ठीक है, तो दिस ग्राफ शो दैट, तो क्या बोल देंगे हम यहाँ पर, this graph shows that kinetic energy of electron, of electron depends upon frequency of incident radiation. तो लिखो फटाफट, क्या है, frequency of incident radiation किस पर डिपेंड करता है, वो फ्रीक्वेंसी ऑफ इंसिडेंट रेडिएशन पर डिपेंड करता है क्या, काइनेटिक एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन। ठीक है, तो यहां पर जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी वाला इलेक्ट्रॉन था वो यहां पर आकर रुक गया, यानी इस नेगेटिव पोटेंशियल पर रुक गया। लेकिन जो ये वाला इलेक्ट्रॉन था, जो नेक्स्ट इस फ्रीक्वेंसी पर जो इलेक्ट्रॉन निकले, म्यू टू फ्रीक्वेंसी पर जो इलेक्ट्रॉन निकले, वो यहां पर नहीं रुके, वो यहां पर आके रुके, यानी इत, इतना नेगेटिव पोटेंशियल चाहिए, यानी काइनेटिक एनर्जी क्या हो गई, बढ़ गई। तो यहाँ से ये पता चल रहा है कि kinetic energy increase with increase in frequency. तो यहाँ पर हम ये बोलेंगे कि kinetic energy of electron increase with increase in frequency, increase in frequency. Frequency पर इंक्रीज करने पर काइनेटिक एनर्जी भी क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। ना क्वेश्चन ये है कि किस तरीके से इंक्रीज होती है। तो एक्सपेरिमेंटली ये देखा गया कि kinetic energy of electron, electron लिखना अच्छा नहीं लग रहा है, अब जहां जहां इलेक्ट्रॉन लिखा फोटो इलेक्ट्रॉन लिखना, ठीक है, सॉरी थोड़ा गड़बड़ हो गया मेरे से, क्या होगा ये फोटो इलेक्ट्रॉन, यानी ये वाले इलेक्ट्रॉन, फोटो इलेक्ट्रॉन, ठीक है। कई बुक वाले खाली इलेक्ट्रॉन लिख देते हैं, वो कॉमन सेंस की बात है, उस मत इनको पता है, लेकिन कुछ बुक वाले लिखते हैं फोटो इलेक्ट्रॉन, ठीक है। फोटो इलेक्ट्रॉन मतलब वो इलेक्ट्रॉन जो यहाँ से निकल रहे हैं due to this incident of radiation. कैसे इलेक्ट्रॉन हो गए, फोटो इलेक्ट्रॉन, फोटो इलेक्ट्रॉन, यहाँ भी फोटो इलेक्ट्रॉन, यहाँ भी photo electron. Kinetic energy of photo electron is proportional to, proportional to frequency of radiation. कैसा होता है, फ्रीक्वेंसी ऑफ रेडिएशन के प्रोपोर्शनल होता है, frequency of incident radiation, incident radiation, ठीक है। नाउ देखते हैं वो प्रोपोर्शनल रिलेशन कैसा होता है, ठीक। इसे मिटाते हैं और देखते हैं, इसे मिटा दो, ठीक। तो ग्राफ बनाएंगे तो एक्सपेरिमेंटली ये देखा गया कि अगर मैं यहां पर काइनेटिक एनर्जी, इस एक्सेस में क्या ले लिया मैंने, काइनेटिक एनर्जी, और इस एक्सेस में क्या ले लिया मैंने, फ्रीक्वेंसी म्यू, ठीक है। इस एक्सेस में फ्रीक्वेंसी, इस एक्सेस में काइनेटिक एनर्जी, और ये क्या है इसका ओरिजिन, ठीक। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज, ध्यान से देखना। तो ऐसा अज्यूम कर लिया गया, ठीक है, ये जैसे ये मेटल, मेटल प्लेट है, मैंने यहाँ पर कुछ फ्रीक्वेंसी का रेडिएशन डाला, माना मैंने इतनी फ्रीक्वेंसी का रेडिएशन डाला, ठीक है, कोई रेडिएशन है, इंटेंसिटी कुछ भी हो सकती है उसकी, इंटेंसिटी कुछ भी हो सकती है, और मैंने इतनी फ्रीक्वेंसी का रेडिएशन डाला, मैंने माना 50 वॉट का बल्ब लगा रखा है, क्या कर रखा है मैंने, 50 वॉट का बल्ब लगा रखा है मैंने यहाँ पर, और उस 50 वॉट का बल्ब की जो फ्रीक्वेंसी कितनी है, इतनी है, यानी जो पॉइंट यहाँ पर दिख रहा है, दिख रहा है पॉइंट, यानी जीरो से थोड़ा सा बड़ी है फ्रीक्वेंसी। क्या इलेक्ट्रॉन निकलेगा या नहीं निकलेगा? आपका क्या मानना है, इलेक्ट्रॉन निकलेगा नहीं निकलेगा? मैंने 50 वॉट का बल्ब लगा रखा है, क्या इलेक्ट्रॉन निकलेगा या नहीं निकलेगा? आंसर है एक्सपेरिमेंटली देखा गया इलेक्ट्रॉन नहीं निकला। चौंकाने वाली बात है, मैंने रेडिएशन डाला और किस फ्रीक्वेंसी का था, इस फ्रीक्वेंसी का था, यानी बहुत कम फ्रीक्वेंसी थी, यानी जीरो से थोड़ा सा बड़ी फ्रीक्वेंसी थी, तो इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं निकला, यानी कोई फोटो इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं, वो कैसे पता चलेगा, कोई करंट ही यहाँ पर फ्लो नहीं करी, ठीक है, कोई करंट फ्लो नहीं करी, यहाँ से कोई फोटो, यानी कहने का मतलब क्या है, यहाँ से कोई फोटो इलेक्ट्रॉन बाहर निकला ही नहीं होगा। अब तो मैंने क्या किया, थोड़ा सा फ्रीक्वेंसी और बढ़ाई, माना यहाँ पर पहले कितनी थी, एक हर्ट्ज थी फ्रीक्वेंसी, मैंने बढ़ा कितना कर दिया, दो हर्ट्ज कर दिया, फ्रीक्वेंसी मैंने थोड़ा और बढ़ाई, और मैंने क्या सोचा कि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन ने बाहर निकल जाना चाहिए, और बल्ब वही सेम ही है पचास वाट वाला, ठीक है। मैंने यहाँ पर फ्रीक्वेंसी और बढ़ाई थोड़ा सा, कुछ नहीं हुआ, यानी तब भी यहाँ पर कोई इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं निकला, कोई भी फोटो इलेक्ट्रॉन मेटल के सरफेस से बाहर नहीं निकला। मैंने थोड़ा और फ्रीक्वेंसी बढ़ाई, मैंने कहा चलो अब तो निकलेगा, अब भी नहीं निकला। मैंने थोड़ा और फ्रीक्वेंसी बढ़ाई, अब भी नहीं निकला। मैंने थोड़ा और फ्रीक्वेंसी बढ़ाई, अब जाके निकला, अब जाके आए मेरे दिल को करार, ठीक है। अब जाके यहां पर क्या हुआ, फोटो इलेक्ट्रॉन बाहर निकला। और जब मैंने उसके बाद क्या करी, फ्रीक्वेंसी बढ़ाई, फिर थोड़ा सा और काइनेटिक एनर्जी बढ़ी, यानी यहां पर काइनेटिक एनर्जी जीरो थी यहां तक, मैंने बढ़ाई थोड़ा सा और बढ़ी, इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेगा, यानी काइनेटिक एनर्जी बढ़े। उसके बाद फ्रीक्वेंसी बढ़ाने पर काइनेटिक एनर्जी क्या हुई, इस तरीके से लीनियरली क्या हुई, इंक्रीज हुई। ऐसा ये देखा गया। और क्या देखने को मिला, एक्सपेरिमेंटली ये देखने को मिला कि किसी मेटल की सरफेस से इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए हमें क्या चाहिए, एक certain amount of minimum frequency चाहिए, ठीक है। वो एक मिनिमम फ्रीक्वेंसी हमें चाहिए, यानी इससे नीचे की फ्रीक्वेंसी पर इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं निकल रहा था। हमें क्या चाहिए, एक certain amount of minimum frequency चाहिए, और इस फ्रीक्वेंसी को हम क्या बोलते हैं, म्यू नॉट, और इसका नाम हमने रख दिया क्या, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। इसे हम क्या बोलते हैं, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। तो दिस इज थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। तो फ्रीक्वेंसी यहाँ पे बोल सकते हैं, कैसे डिफाइन करेंगे हम इसको, लिखेंगे थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी की डेफिनेशन क्या हो जाएगी, minimum frequency require to eject electron from metal surface. Metal की सरफेस से इलेक्ट्रॉन को इजेक्ट करने के लिए जो मिनिमम फ्रीक्वेंसी की रिक्वायरमेंट होती है उसी को हम क्या बोलते हैं, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी बोलते हैं, ठीक है। तो क्या आ जाएगा यहां पर, तो minimum frequency require, minimum frequency required to eject electron, to eject electron from metal surface, from metal surface is called threshold frequency, threshold frequency, ठीक है। अगर फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से कम होगी तब कोई भी इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं निकलेगा। तो मिनिमम फ्रीक्वेंसी किसके बराबर होनी चाहिए, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के बराबर होनी चाहिए। ये क्या है, हमारा इंपोर्टेंट कॉन्सेप्ट है कि, कि किसी भी मेटल के सरफेस से अगर हमको क्या निकालना है, कोई इलेक्ट्रॉन बाहर निकालना है, तो उसके लिए कम से कम उस पर जो रेडिएशन इंसिडेंट होना चाहिए वो किस फ्रीक्वेंसी का होना चाहिए, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के ऑर्डर का होना चाहिए, या थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के बराबर या फिर उससे ज़्यादा होना चाहिए। क्लियर हुई बात? ओके। तो ये तो हो गया कि किस तरीके से किस पर डिपेंड कर रहा है, फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड कर रहा है। तो चौथा जो हमारा पॉइंट है, चौथा पॉइंट है हमारे पास क्या, fourth point is depend upon photometal, depends upon photometal, ठीक है, dependence Dependence upon photometal, upon photo metal. तो फोटो मेटल पर किस तरीके से photoelectric effect या फिर जो बोल सकते हैं हम करंट क्या करती है, डिपेंड करती है। तो बहुत आसान है कि अलग-अलग मेटल के लिए थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी की वैल्यू क्या होती है, अलग-अलग होती है। यानी तो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी किसकी प्रॉपर्टी है, मेटल की प्रॉपर्टी है। ध्यान सुनना, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी किसकी प्रॉपर्टी है, मेटल की प्रॉपर्टी है। और अलग-अलग मेटल के लिए थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी अलग-अलग होती है। तो अगर जिंक की थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी अलग है और निकल की यहाँ पे बोल सकते हैं पोटेशियम की थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी अलग है, तो पोटे-, क्या कहते हैं, पोटेशियम के लिए हमको अलग थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी होगी और जिंक के लिए अलग होगी। तो देखते हैं किस तरीके से हमको वेरिएशन देखने को मिलता है। अगर मैं यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी और किसके बीच, दिस इज काइनेटिक एनर्जी और दिस इज फ्रीक्वेंसी, ग्राफ खींचना चाहूँ तो पोटेशियम के लिए ऐसा ग्राफ आता है, सोडियम के लिए ऐसा ग्राफ आता है, जिंक के लिए ऐसा ग्राफ आता है। तो this is potassium, this is potassium, this is sodium and this is zinc. ठीक, तो हर अलग-अलग मेटल के लिए जो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी है वो क्या है, अलग है। This is mu naught and this is mu naught one, mu naught two and mu naught three. ठीक है, तो देखो जिंक के लिए क्या है, बहुत ज़्यादा है, यानी जिंक के लिए क्या चाहिए हमको, ज़्यादा इंटेंसिटी, सॉरी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी का क्या चाहिए, रेडिएशन चाहिए। सोडियम के लिए जिंक से कम और पोटेशियम तो बहुत जल्दी निकल जाएगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि इस तरीके से जो हमारे पास क्या होगा, फोटो मेटल होगा, वो भी किसको, किसको इफेक्ट करेगा, photoelectric effect को क्या करेगा, इफेक्ट करेगा। क्लियर हुई बात। तो अभी तक हमने जो यहाँ पर क्या लिखे हैं, चार पॉइंट लिखे हैं। एक और पॉइंट है, वो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो चौथा चार पॉइंट हो गए, पांचवा पॉइंट लिख दो। ठीक है, उसको इफेक्ट नहीं बोलेंगे हम, पॉइंट टाइप का हुआ वो। पांचवा पॉइंट है, there is no time lag between incident of radiation and ejection of electron. यानी जैसे ही रेडिएशन इंसिडेंट होता है फोटो मेटल पर, वहां से इलेक्ट्रॉन क्या कर जाता है, इजेक्ट करता है, बशर्ते उसकी फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के बराबर या उससे ज्यादा हो। ठीक, तो क्या है मेरे पास, चौथा पॉइंट है मेरे पास, क्या चौथा नहीं पांचवा क्या है, there is no time lag, no time lag between incident of, incident of क्या, radiation and ejection of electron, and ejection of electron. ठीक है, ये क्या हो गया, पांचवा पॉइंट। और ये चार के चार पॉइंट जो अभी तक हमने चार पॉइंट पढ़े, पहला पॉइंट क्या है कि, अ, करंट, यहाँ बोल सकते हैं, हाँ, current is directly proportional to intensity. दूसरा पॉइंट क्या है, अ, जो मेरे पास क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस है, या बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं हम उसको, current is directly proportional to intensity है। दूसरा पॉइंट क्या है कि जो मेरे पास क्या है यहाँ पर थ्रेशोल्ड, सॉरी, जो मेरे किसकी बात करी, पोटेंशियल नी वोल्टेज की बात करी। ठीक है, जो मेरे पास मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी वाला इलेक्ट्रॉन होगा उसे रोकने के लिए जितने पोटेंशियल की जरूरत होती है, जितनी नेगेटिव पोटेंशियल की जरूरत होती है, उसे हम क्या बोलते हैं, स्टॉपिंग पोटेंशियल बोलते हैं। और तीसरा पॉइंट क्या होगा कि जो मेरे पास क्या है, फ्रीक्वेंसी होती है, अभी जो काइनेटिक एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो फ्रीक्वेंसी पर क्या करती है, डिपेंड करती है, और वो फ्रीक्वेंसी कैसे होती है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, ठीक है। और पांचवा पॉइंट क्या होगा, there is no time lag between incident of radiation and ejection of electron. और इन पांचों पॉइंट को हम कंबाइनली क्या बोल देते हैं, law of photoelectric effect बोल देते हैं। क्या बोलते हैं हमको, fundamental law of photoelectric effect. तो इसके नीचे लिख दो, these five point are combinedly known as law of photoelectric effect. Clear हुई बात? ओके, तो ये तो क्या हो गया हमारा photoelectric effect हो गया। नाउ फिर देखेंगे कि किस तरीके से हम इस photoelectric effect को क्लासिकली एक्सप्लेन करते हैं, और फिर ये देखेंगे क्लासिकल मैकेनिक्स को एक्सप्लेन करने में फेल हो जाती है। और जब क्लासिकल मैकेनिक्स फेल हुई तब आइंस्टीन 1905 में इसको प्लांक के Photon पोस्टुलेट की हेल्प से, या जो Photon उन्होंने बोला था उसकी हेल्प से, या बोलते हैं प्लांक पोस्टुलेट की हेल्प से इस photoelectric effect को क्या करते हैं, एक्सप्लेन करते हैं। वो हम पढ़ेंगे आने वाले लेक्चर में। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक थैंक यू, धन्यवाद।